आसमान से भ्रमण करते हुए गणेश भगवान देखते हैं कि पृथ्वी पर मेरा सबसे बड़ा भक्त कौन है। एक नटखट सी लीला रचते हैं। माता से कहते हैं कि माता, मैं पृथ्वी लोक पर जाना चाहता हूँ और देखना चाहता हूँ कि मेरा प्रिय भक्त कहाँ पर है जो मुझसे सच्चा प्रेम करता है। उन्होंने एक बाल रूप धरा, एक मुट्ठी में चावल और एक चम्मच दूध लेकर वह अपनी लीला करने निकल पड़ते हैं। कई गाँव में गए, कई लोगों से कहा कि माता मेरे लिए खीर बना दो। सभी हंसने लगे। ऐसे करते करते शाम हो गई। वह चार पांच गांव का भ्रमण कर चुके। बच्चे भी हंसते, बूढ़े भी हंसते, माताएं बहनें सभी हंस रही थी कि एक चम्मच दूध, एक मुट्ठी चावल, इसमें कोई खीर बनेगी। सभी समझने लगे कि यह बच्चा मूर्ख है, इसको पता ही नहीं कि खीर में कम से कम आधा किलो एक किलो दूध तो लगता ही है और यह एक चम्मच दूध से खीर बनवाना चाहता है। धीरे धीरे करके संध्या का समय था। एक घर के बाहर टूटी फूटी झोपड़ी के बाहर एक माता बैठी होती हैं। गणेश भगवान पहुंचते हैं और वही प्रश्न करते हैं कि माता मेरे लिए खीर बना दो। माता ने देखा कि चम्मच में थोड़ा सा दूध है, एक मुट्ठी चावल है। माता कहने लगी, बच्चा है, बच्चे का दिल रख लेती हूँ। गणेश भगवान से कहा कि मैं अंदर से बर्तन लेके आती हूँ, तुम उसमें दूध डाल दो। गणेश भगवान कहने लगे कि माता आपके घर में जो सबसे बड़ा बर्तन हो वह लेके आना। अब उस बुढ़िया बेचारी गरीब के घर में एक पतीला था दो किलो का। गणेश भगवान के पास लाई और गणेश भगवान ने उस चम्मच से जब दूध डालना शुरू किया तो अपरंपार पूरा बर्तन भर गया और एक मुट्ठी चावल जब उन्होंने जमीन पर रखे तो वहां पर ढेर लग। माता हैरान, माता सोचने लगी कि यह कोई न कोई भगवान की लीला ही होगी, क्योंकि बाल रूप भगवान का रूप माना जाता है। माता ने सोचा चलो बच्चे का दिल खुश कर देती हूँ। उन्होंने खीर रख दी और गणेश भगवान ने कहा कि माता आज इस खीर का पूरे गांव में भोजन कराना है आपको। माता अंदर अंदर मुस्कुराने लगी कि यह नटखट बालक मूर्ख है, इस थोड़े से चावल में पूरे गांव का भोजन कराना चाहता है। लेकिन माता समझ गई कि प्रभु ने कोई न कोई लीला जरूर रची होगी। माता ने गणेश भगवान को कहा कि जाओ बेटा स्नान करके आओ, तुम्हारे हाथ पैर गंदे हैं, मैं खीर बना देती हूँ। पीछे से उसकी बहू आती है और देखती है कि माँ जी ने आज इतनी सारी खीर बनाई है। वह गरीब परिवार कभी खीर खाता नहीं था, जो सूखी रूखी मिलती थी उसी से गुजर बसर करता था। इधर माता जो है पूरे गांव में लंगर के लिए गई। आज मेरे घर में रात्रि का भोज है और सबको खीर खिलाई जाएगी। और सभी हंसने लगे कि इस भिखारन बुढ़िया के पास खुद को खाने का ठिकाना नहीं है, पूरे गांव को खीर खिलाएगी। धीरे धीरे करके पूरी टोली घर की तरफ बढ़ती है और घर में उसके उसकी बहू आ जाती है। बहू ने देखा कि खीर बन रही है, उसने तुरंत अपने लिए निकाला, लेकिन दो बूंद धरती पर गिरती है और गणेश भगवान को भोग लग जाता है। गणेश भगवान जैसे ही आए, उधर से बूढ़ी माता भी आ जाती हैं। तो माता कहती हैं कि बहू तुमने भोग तो लगाया था? तो वो कहने लगी नहीं। गणेश भगवान आए तो माता कहने लगी कि बेटा बैठो, मैं तुम्हारे लिए खीर निकालती हूँ। तो गणेश भगवान कहते हैं कि माता आपकी बहू ने मुझे भोग लगा दिया। जिस वक्त वह खीर निकाल रही थी तो दो बूंद नीचे धरती पर गिरी और वह मेरे पेट में चली गई और मैं उससे संतुष्ट हूँ। अब आप यह भोजन पूरे गांव में बांट दो। वह दो किलो का पतीला पूरा गांव खाता गया, खाता गया, परंतु कम ना हुआ। और जहाँ पर प्रभु का वास हो जाता है, अन्न के भंडार लग जाते हैं। पूरा गांव हैरान कि कौन सा चमत्कार हो गया, यह बूढ़ी माँ कहाँ से ला रही। धीरे धीरे करके सभी लोग अपने घर चले गए। गणेश भगवान वहीं पर एक बाल रूप में बैठे थे। माता देखकर हैरान। माता ने गणेश भगवान के चरण पकड़ लिए और कहने लगी कि बेटा मुझे अपने दर्शन दो, तुम कोई साधारण बालक तो नहीं हो। तब गणेश भगवान अपने असली रूप में उस माता को दर्शन देते हैं। माता धन्य हो जाती है और गणेश भगवान जाते जाते वहां पर पूरा महल बना देते हैं और धन धान्य से उस घर को भर देते हैं। पड़ोस में उस माता ने एक गणेश भगवान का भव्य मंदिर बनवाया। जो लोग भी परेशान होते उस मंदिर में जाते और मनोकामना पूर्ण होती। धीरे धीरे करके वह गांव भी विकसित हो गया। तो जो सच्चे मन से गणेश भगवान को बुलाएंगे तो वह दौड़े हुए चले आते हैं। गणेश चतुर्थी का टाइम चल रहा है, सच्चे मन से एक बार पुकार कर तो देखो, गणेश भगवान दौड़े हुए आएंगे, धन के भंडार भर देंगे, अन्न का भंडार भर देंगे। रिद्धि सिद्धि बुद्धि के दाता शिव श्री पुत्र गणपति जी महाराज।